कॉन्फ़िगरेशन ऑफ प्रोटीन्स, प्रोटीन अणु का विन्यास। किसी भी अणु में लगे संयोजक परमाणु की व्यवस्था को विन्यास या कॉन्फ़िगरेशन कहते हैं। और अगर प्रोटीन अणुओं के विन्यास की बात करें तो प्रोटीन अणु के चार प्रकार के विन्यास पाए जाते हैं, primary configuration, secondary configuration, tertiary configuration and quaternary configuration. Protein अणु के विन्यास को समझने से पहले हम देखेंगे पेप्टाइड बंध के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। हम जानते हैं कि प्रोटीन है ये एमिनो अम्लों का क्या होता है, पॉलीमर होता है, या पॉलीमर प्रोटीन्स के अंदर बहुत सारे एमिनो अम्ल आपस में जुड़े रहते हैं। एमिनो अम्ल से जो कि समीपवर्ती जो एमिनो अम्ल के जो दो अणु हैं, जिनमें हम जानते हैं कि एक एमिनो अम्ल का सी डब्ल्यू एच समूह होगा और दूसरे एमिनो अम्ल का एन एच टू समूह होगा, और इन दोनों एमिनो अम्ल के जुड़ने से एक वाटर मॉलिक्यूल रिलीज हो जाता है और इनके बीच में एक बंध का निर्माण होता है, जिसे क्या बोलते हैं, पेप्टाइड बंध कहते हैं। इस तरीके से दो एमिनो अम्लों के जुड़ने से एक अणु का निर्माण होता है जिसे हम डाइपेप्टाइड बोलते हैं, और इसी तरीके से अगर तीन अणु जुड़े तो उसे ट्राइपेप्टाइड बोलते हैं, और तीन या इससे अधिक, तीन से अधिक अगर एमिनो अम्ल के अणु आपस में पेप्टाइड बंध द्वारा जुड़ते हैं तो उसे हम पॉलीपेप्टाइड कहते हैं। और प्रोटीन क्या होता है, पॉलीपेप्टाइड चैन ही होती है। अब हम यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन देख लेते हैं कि प्रोटीन की चार तरीके का कॉन्फ़िगरेशन है। जैसे यहाँ हम देखेंगे प्राइमरी प्रोटीन स्ट्रक्चर, इसके अंदर एमिनो एसिड्स हैं, ये क्या होते हैं, सीक्वेंस के अंदर लगे हुए रहते हैं। एमिनो एसिड एक श्रृंखला के अंदर एक दूसरे से पेप्टाइड बंध द्वारा जुड़े हुए रहते हैं। अगर हम सेकेंडरी प्रोटीन की बात करें तो सेकेंडरी प्रोटीन के अंदर हम देखेंगे कि लोकल फोल्डिंग हो जाती है पॉलीपेप्टाइड चेन्स के अंदर, और इससे हेलिकल्स या सीट्स का निर्माण हो जाता है। और ये जो फोल्डिंग किस तरीके से होगी, हाइड्रोजन बंध के निर्माण की वजह से इसमें होगी, और जिससे कि सेकेंडरी जो प्रोटीन की स्ट्रक्चर है वो हमें अल्फा हेलिक्स और बीटा प्लेट सीट के रूप में हमें मिलती है। नेक्स्ट है tertiary protein structure. Tertiary protein structure में हम देखेंगे कि ये इसकी थ्री डायमेंशनल फोल्डिंग पैटर्न इसमें हमें दिखाया गया है, और इसके अंदर जो प्रोटीन्स की जो साइड चैन है उनके बीच में क्या हो जाता है, इंटरेक्शन हो जाता है। जो साइड चैन्स हैं उनके बीच में आपस में कुछ बंधों का निर्माण हो जाता है, जिससे कि तृतीयक जो विन्यास है उसका निर्माण होता है। और लास्ट है क्वाटरनरी प्रोटीन स्ट्रक्चर। इसके अंदर हम देखेंगे कि जो पॉलीपेप्टाइड चैन है, बहुत सारी पॉलीपेप्टाइड चैन्स आपस में जुड़ जाती हैं और इनके अंदर कई प्रकार के बंध उपस्थित होते हैं। अब एक एक को हम देख लेते हैं।
सबसे पहले है प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। इसके अंदर हम देखेंगे कि एक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला के रूप में हमें ये दिखाई दे रही है प्राइमरी स्ट्रक्चर, जिसमें बहुत सारे एमिनो एसिड्स हैं जो आपस में किससे जुड़े हुए रहते हैं, पेप्टाइड बंध के द्वारा जुड़े रहते हैं। सभी एमिनो अम्ल है ये अल्फा विन्यास में होते हैं और जो पेप्टाइड बंध इनमें बनता है इनमें सभी परमाणु क्या होते हैं, एक ही प्लेन, एक ही तल के अंदर उपस्थित होते हैं। और ऐसे प्रोटीन हैं ये हेयर और सिल्क की भांति रेशेदार होते हैं। उदाहरण के लिए हम यहाँ देख सकते हैं इंसुलिन। इंसुलिन के अंदर दो इंसुलिन है, ये दो श्रृंखलाओं से, दो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं से मिलकर बना रहता है। इसमें कुल 51 एमिनो एसिड्स पाए जाते हैं। एक श्रृंखला होती है जिसके अंदर थर्टी एमिनो एसिड होते हैं और दूसरी जो श्रृंखला होती है उसमें इक्कीस एमिनो अम्ल होते हैं और ये आपस में किसके द्वारा जुड़े हुए रहते हैं, दोनों पॉलीपेप्टाइड चैन डाइसल्फाइड बंध के द्वारा जुड़ी हुई रहती हैं। सेकंड है सेकेंडरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। द्वितीयक विन्यास या द्वितीयक संरचना प्रोटीन की अगर हम बात करें तो यह विन्यास सभी प्रोटीन्स के प्राथमिक विन्यास पे अध्यारोपित या सुपर इम्पोज्ड होता है। और इसके अंदर हम देखेंगे कि द्वितीय प्रोटीन में कसकर लिपटी हुई पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं हैं, एक कुंडलाकार आकृति उत्पन्न करती हैं जिसे हम सेकेंडरी स्ट्रक्चर बोलते हैं। और इसकी श्रृंखला में प्रत्येक मोड़ में 3.7 एमिनो अम्ल इकाइयाँ पाई जाती हैं, जो प्रत्येक जो कुंडलन होता है उसमें 3.7 एमिनो एसिड पाए जाते हैं। पॉलीपेप्टाइड के अणु है ये सर्पिला आकार में, जो कि हाइड्रोजन इसके बीच में हम देख रहे हैं कि जो सर्पिला का आकार जो हमें हेलिक्स जैसी स्ट्रक्चर प्राप्त हुई है या हमें बीटा प्लेटेड जो सीट प्राप्त हुई है, इन दोनों में ही इनका निर्माण किसके द्वारा हो रहा है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से इसका निर्माण हो रहा है। और इस प्रकार से जो कुंडलाकार प्रोटीन के प्राय लंबे धागे समान होते हैं और ये कैसी होती हैं, फाइब्रस कहलाते हैं। केराटिन के रेशेदार प्रोटीन जो कि मुख्यतः ऊन, बाल व अन्य उपकला ऊतकों में पाए जाते हैं, वो इसी के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है टर्सरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। इसके अंदर हम देखेंगे कि जो पॉलीपेप्टाइड जो चैन है वो न केवल सर्पिलाकार आकृति ग्रहण करती है, इसके अलावा और अधिक फोल्डेड हो जाती है और अधिक मुड़ करके ये राउंडेड शेप में हो जाती है। और एक तरीके से हम कह सकते हैं कि इनके अणु हैं बॉल का रूप धारण कर लेते हैं और इसे हम क्या बोलते हैं, ग्लोबुलर प्रोटीन बोलते हैं।
इसके अंदर हम देखेंगे कि जो पॉलीपेप्टाइड जो श्रृंखला है उसके अंदर न केवल हाइड्रोजन बॉन्ड पाए जाते हैं, इसके अलावा और भी नॉन को कोवेलेंट बॉन्ड असंयोजक बंध इसके अंदर उपस्थित होते हैं। जैसा कि हम देख सकते हैं इसके अंदर हाइड्रोजन बॉन्ड उपस्थित होते हैं जो कि सेकेंडरी स्ट्रक्चर के अंदर भी उपस्थित थे। इसके अलावा इसके अंदर आयोनिक बॉन्ड भी उपस्थित होते हैं, आयनिक बंध उपस्थित होते हैं। इसके अलावा इसमें डाइसल्फाइड बॉन्ड, डाइसल्फाइड बंध भी इसके अंदर उपस्थित होते हैं। तो इस प्रकार से इसके अंदर हाइड्रोजन बॉन्ड, डाइसल्फाइड बॉन्ड और आयनिक बॉन्ड के द्वारा ये क्या होता है, इस अणु में स्थायित्व आता है और ये अणु और अधिक फोल्ड होकर के गोलाकार आकृति ग्रहण कर लेता है। नेक्स्ट है क्वाटरनरी स्ट्रक्चर, चतुर्थ प्रोटीन की संरचना। इसके अंदर हम देखेंगे कि बहुत सारे जो पॉलीपेप्टाइड चैन है वो आपस में एक दूसरे से जुड़ जाती हैं और बंडल जैसी संरचना ग्रहण कर लेती हैं। और ये बहुत सारी जो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएँ हैं ये आयनिक बंध, हाइड्रोजन बंध और जो डाइसल्फाइड बंध है इसके द्वारा आपस में ये जुड़ती हैं। ऐसे प्रोटीन्स की जो सब यूनिट होती है उसको हम प्रोटोमर कहते हैं। यदि प्रोटीन एक समान प्रोटोमर से बनता है तो उसे हम होमोलो होमोजीनस क्वाटरनरी स्ट्रक्चर कहते हैं। यहाँ हम हीमोग्लोबिन इसका उदाहरण देख सकते हैं। हीमोग्लोबिन के अंदर हम देखेंगे कि इसके अंदर दो अल्फा चैन पाई जाती हैं और दो क्या पाई जाती हैं, बीटा चैन उपस्थित होती हैं।